कल यानी 15 मार्च को आंगनवाड़ी, मिड डे मील और asha workers दिल्ली में संसद भवन तक मार्च करेंगी। इन कर्मियों में ज़्यादातर महिलाएँ हैं जो कि केंद्र सरकार की कई योजनाओं के तहत नियुक्त हैं। ये महिलाएँ पिछड़े वर्ग और ग्रामीण वर्गों की पोषण ज़रूरतों और प्राथमिक स्वास्थ्य सेवाओं का ध्यान रखती आई हैं। इन्होंने बिना किसी सरकारी बचाव किट या बीमा के बड़ी हिम्मत और बहादुरी के साथ बीते दो साल कोरोना काल में पूरे जतन के साथ काम किया। आज तक लगातार कई सरकारों ने इन्हें एम्प्लॉयज़ के रूप में नहीं, बल्कि सिर्फ वॉलंटियर्स के रूप में देखा है। ये महिलाएँ अपनी मेहनत और हक से वंचित होने के साथ ही एक बेहद कम मानदेय के अंतर्गत आती हैं। कई सालों से ये महिलाएँ अपने नियमित होने, सामाजिक सुरक्षा, pension और minimum wage के लिए लड़ती आ रही हैं। यहाँ तक कि हरियाणा की आंगनवाड़ी कार्यकर्ताएँ पिछले 100 दिन से प्रधानमंत्री द्वारा दिए गए 2018 के एक भाषण के तहत वेतन में वृद्धि की मांग को लेकर हड़ताल पर बैठी हैं।
हमें पीएम modi की मन की बात सुनाई गई।
जिनको अब तक तीन हजार रुपया मिलते थे उनको अब साढ़े चार हजार रुपया मिलेंगे। वहीं आंगनबाड़ी सहायिकाओं को अब पंद्रह सौ की जगह पर साढ़े बाईस सौ रुपये मिलेंगे।
इसी मुद्दे पर हमने All India Federation of Anganwadi Workers and Helpers की general secretary A R Sindhu से बातचीत की और उनसे कल होने वाले मार्च के बारे में जाना।
देश भर में anganwadi ASHA mid day meal workers जो है, जो देश की जो बुनियादी सेवाएँ हैं, जो खाद्य सुरक्षा का और स्वास्थ्य सुरक्षा के लिए जो सरकार की स्कीमें हैं उसको लागू करने वाले जो देश की जो 60 लाख वर्कर्स है और उसमें से 99 परसेंट जो महिलाएँ हैं, तो वो उनके आंदोलन बहुत ज़्यादा चल रहा है। आज जो है हरियाणा के अंदर Anganwadi workers एंड हेल्पर्स का जो हड़ताल है उसका पचानबेवें दिन है और ये आंदोलन जो है पूरे देश भर में, दिल्ली के अंदर, हरियाणा में और पूरा नॉर्थ इंडिया में नहीं, पूरे इंडिया के अंदर में अलग-अलग राज्यों में बहुत ज़्यादा चल रहा है। एक है कि इसके कारण ये पिछले दो साल में जो कोरोना काल के अंदर में बुनियादी जो सेवाएं हैं, एक खाद्य सुरक्षा का, जो बच्चों को, माओं को खाने का जो प्रोविज़न है, सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन का, वो घर घर पहुंचाने का काम किया, क्योंकि स्कूल है, आंगनबाड़ी सारे बंद था, वो काम किया है। और जो स्वास्थ्य सुविधाएं हैं और कोरोना का जो ड्यूटी है, कोरोना का जो पेशेंट्स को पहचानना, उनको हॉस्पिटल में ले जाना से लेके जो अभी तो ये वैक्सीनेशन तक का काम किया है अपने जान को जोखिम में डाल के। ये प्रेशर, वर्क का प्रेशर है और उसके साथ में जो सरकार की उल्टी सीधी जो भी नीतियाँ चल रहे हैं, डिजिटाइजेशन का और आउटपुट आउटपुट देने का और रिपोर्टिंग देने का, ये काम का लोड बहुत ज़्यादा है। बारह बारह घंटे से सोलह घंटे तक तो है कोरोना काल में ड्यूटी किया है और बहुत सारे लोगों का मौत भी हुआ है इस कोरोना से, लेकिन उनका कोई बीमा नहीं है, कोई रिस्क अलाउंस नहीं है। ये काम का लोड और उसकी जो महंगाई जो है पिछले सालों में जो सरकार की नीति से हुआ है, उससे बहुत ज़्यादा आंदोलनों में आने पे लोग मजबूर हो गया है। और जैसे हम देख सकते हैं बहुत ही जो बहादुरी के साथ में ये लड़ाइयाँ चल रही है, राज्य सरकारों को भी इनके मांगों पे अमल कुछ ना कुछ देना के को भी उनको मजबूर कर रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ में जो केंद्र सरकार है ये बुनियादी ये योजनाओं को ही ख़त्म करने का, जो उनको निजीकरण करने के लिए ये सेवाओं के जो बजट है उसमें बार बार कटौती कर रहा है और खाद्य सुरक्षा पे भी उन ये उनके लिए जो योजनाएं हैं, एफसीआई का भी जो पैसा है उसको भी कटौती कर रहे हैं। आईसीडीएस में, मिड डे मील में और ये एनएचएम में उनका भी बजट में कटौती पिछले सालों में हुआ है। तो इसके खिलाफ में इसके खिलाफ में और केंद्र से अपने जो बुनियादी जो अधिकार है, जो वर्कर का दर्जा और न्यूनतम वेतन और सामाजिक सुरक्षा लाभ, ये पैंतालीसवां श्रम सम्मेलन ने ऑलरेडी इसका सिफारिश है वो, लेकिन सरकार लागू नहीं कर रहे। तो ये मांगों को लेके बहुत बड़ा आंदोलन छेड़ रहा है। ये पंद्रह तारीख को, पंद्रह मार्च को जो संसद में घेराव करने का निर्णय लिया है, लेकिन उसके साथ साथ में पूरे देश में आम हड़ताल की तैयारी है, इसलिए ये संसद मार्च में कुछ ही जो नियर बाई राज्यों से ही लोग भाग लेंगे, लेकिन उसी आंदोलन अपने राज्य सरकारों के खिलाफ में भी और अपने केंद्र सरकार के नीतियों के खिलाफ में आम जनता के आंदोलन में पूरे योजना कर्मी बहुत भारी संख्या में भाग ले रहे हैं। इसके अलावा ये गांव-गांव के लोग हैं, तो ये आम जनता को भी और अन्य तबके के लोगों को भी आंदोलन में शामिल कराने का भी काम कर कर रहे हैं। जैसे किसान आंदोलन में भी हमने देखा है उनकी भूमिका है। तो ये आने वाली हड़ताल के अंदर में अपनी योजना कर्मियों का आंदोलन भी एक अलग लेवल पे, जो अपने आंदोलन को और तेज़ करने की एक लेवल पे पहुंचेंगे। ये हड़ताल के बाद में ये हड़ताल भी पूरा कामयाब होगा, ये ऐतिहासिक हड़ताल होगा और आम जनता के हर मुद्दे उसके अंदर आएगा। उसके बाद में भी और ये लड़ाई को तेज़ करने का काम करेंगे।
आपको बता दें कि 28 और 29 मार्च को joint platform of central trade unions and sectoral federations या एसोसिएशंस की एक बड़ी हड़ताल है, यानी एक जनरल स्ट्राइक है। इसमें न केवल स्कीम वर्कर्स बल्कि लाखों मजदूर और किसान भाग लेंगे। यह स्ट्राइक उस वक्त चल रहे बजट के दूसरे सेशन के दौरान रखी गई है। संगठनों ने इस स्ट्राइक को देश बचाओ, जनता बचाओ का नारा दिया है।